तो दोस्तों, आज मैं एकदम आसान तरीके से plum cake बनाऊँगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए हैं दो ऑरेंज और इनका जूस निकाल के मैं साइड में रख दूँगी। अभी मैंने एक बाउल में बारीक कटी हुई बादाम लिए थोड़ी सी, थोड़े से काजू लिए हैं, ब्लैक वाले किशमिश लिए हैं थोड़े और थोड़ी सी मैंने क्रेनबेरीज लिए हैं। तो और ये लिए हैं मैंने थोड़े से अखरोट, ये टूटी फ्रूटी है ग्रीन और रेड वाली, तो थोड़ी सी मैंने बचा ली है। अभी मैंने गैस चालू कर दिया, उस पर कढ़ाई रख दी है और मैंने एक कटोरी बारीक किया हुआ गुड़ लिया है। बारीक कर देंगे तो ये जल्दी पिघल जाएगा। और दो टेबल स्पून मैंने इसमें पानी डाल दिया है पिघालने के लिए। हमको चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ गुड़ पिघले इतना ही इसे गर्म करना है। तो ये दो तीन मिनट में अच्छे से पिघल जाता है गुड़ और ये पिघल गया है। तो अभी ये जो मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए थे वो एक कटोरी के लगभग हुए थे, तो वो कटोरी भर के मैंने इसमें डाल दिए हैं गुड़ में। और एक से दो मिनट इसे अच्छे से गुड़ में मिक्स कर देंगे सब ड्राई फ्रूट को। तो अभी इसको गैस को बंद कर दूंगी मैं और इसे रख दूंगी मैं ठंडा होने के लिए। तो ये एकदम ठंडा होएगा, उसके बाद जो हमने जूस निकाल के रखा था ऑरेंज जूस, वो इसमें डालूंगी। तो ये ठंडा हो चुका है, मैंने 10 से 15 मिनट इसे ठंडा होने के लिए रखा था। ठंडा होने के बाद ही जूस डालना है। तो ये ठंडा हो चुका है, अभी जूस मैंने इसमें डाल दिया और इसे भी रख दूंगी मैं। कम से कम तीन से चार घंटा मैं इसे रखूँगी ताकि ये ड्राई फ्रूट अच्छे से फूल जाए, ये ड्राई फ्रूट और, और जूस को भी अच्छे से सोख ले। अभी ये कढ़ाई मैंने प्री हीट के लिए रख दी, उसमें नमक और स्टैंड रख दिया है, ढक दिया है उसे। अभी एक बड़ा बर्तन लिया है, उसमें मैंने छन्नी रख दी है और उसमें एक कटोरी में गेहूं का आटा ले रही हूँ। इसमें मैं एक चम्मच कोको पाउडर डाल रही हूँ और एक चम्मच में वनीला कस्टर्ड पाउडर डाल रही हूँ इसमें। इससे इसकी अच्छी खुशबू भी आएगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। एक आधी चम्मच से कम मैंने इसमें सौंठ पाउडर डाला है और ये मैं जायफल घिस के डाल रही हूँ। मैं इसमें दालचीनी और लवंग का पाउडर मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरा बेटा नहीं खाता है वो, तो मैंने नहीं डाला है। आप इसमें डलता है वो सब मसाले, तो आप डाल सकते हैं। अभी इसे अच्छे से छान लेंगे ताकि इसमें जो भी आटे में रहे ना नीचे का कचरा वो सब निकल जाए और लम्स भी इसमें फूट जाए। तो इसे छान लिया है मैंने और ये देखिए अच्छा पाउडर बन गया है इसका। अभी मैं इसमें थ्री टेबल स्पून तेल डाल रही हूँ जो हम घर में यूज़ करते हैं, खाली सरसों का तेल नहीं डालना है। और एक चम्मच मैं इसमें विनेगर डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, विनेगर से ये हमारा जो केक हम बनाएंगे ना, ये बहुत ही फ्लफ़ी और स्पंजी बनेगा। तो ये मैंने डाल दिया है तेल इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। चम्मच से मिक्स करते करते आप इसे चम्मच से मिक्स नहीं होगा तो इसे हाथ से मसल के मिक्स कर दीजिएगा, बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है। अभी ये जो ड्राई फ्रूट और जूस हमने गुड़ में गला के रखे थे वो मैंने इसमें डाल दिए, ये अच्छे से फूल चुके हैं। इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे।
घोल में और इसका टाइट घोल ही बनता है मतलब थोड़ा गाढ़ा बनता है, ज़्यादा पतला नहीं बनाते। पतला बनाएँगे तो ये सब ड्राई फ्रूट नीचे चले जाएँगे, नीचे जम जाएँगे इसके। तो ये थोड़ा ज़्यादा टाइट लग रहा है तो मैं इसमें एक चम्मच दूध डाल रही हूँ और इसे भी मैं मिक्स कर दूँगी। और इसमें मैंने डाला है एक चम्मच दूध डालने के बाद एक चम्मच मैंने बेकिंग पाउडर डाला है और उससे तीन पिंच मैंने बेकिंग सोडा डाला है फ्रेंड्स, वो मेरा क्लिप स्किप हो गया है, डिलीट हो गया है। और अभी ये हो चुका है तो मैंने एक बर्तन लिया है, तपेली ली है छोटी वाली, उसमें मैंने पहले से ग्रीस किया हुआ बटर पेपर रख दिया था और साइड में मैंने आटे से बटर पेपर चिपका दिया है ताकि ये खिसके नहीं। और ये हम जो पूरा इसका केक का जो मिक्सर बना के रखा ना, वो इसमें डाल दिया है। अभी मैंने काजू और बादाम से इसे डेकोरेट कर रही हूँ। इनके दो दो टुकड़े कर लिए थे बीच में से और जो टूटी फ्रूटी मैंने बचा के रखी थी, वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। ये अच्छा दिखेगा केक, इसलिए ये सब मैंने डाला है। अभी मैं इसे बेक होने के लिए रख दूँगी कढ़ाई में अच्छे से, वही थाली में इसके ऊपर ढक रही हूँ। इसे मैं 40 से 50 मिनट बेक होने दूँगी। तो फ्रेंड्स, इसे मैं 50 मिनट बाद निकाल रही हूँ। तो जब मैंने इसे तपेली में डाला था तब कितना कम था और अभी देखिए कितना फूल गया और ये चक्कू में डाल रही हूँ तो एकदम क्लीन निकल रहा है, मतलब हमारा केक अच्छे से बन चुका है, बेक हो चुका है। तो अभी इसे निकाल लेंगे, ठंडा होने के लिए रखेंगे। एकदम ठंडा होने के बाद ही इसे निकालना है, उसके बाद ही इसे डिमोल्ड करना है, नहीं तो ये निकलेगा नहीं, टूट जाएगा। तो ये ठंडा हो चुका है, देखिए तपेली का साइड के कॉर्नर भी इसने छोड़ दिए हैं। तो अभी मैं एक प्लेट लूँगी और उसे मैं इसके तपेली के ऊपर उल्टा रख के और तपेली को इसके ऊपर रख के और मैं हाथ से थपथपा दूँगी तो ये केक इजीली निकल जाता है। तो ये देखिए निकल चुका है और ये साइड के बटर पेपर उसी में चिपके हैं। ये ऊपर का बटर पेपर मैंने निकाल दिया है। तो फ्रेंड्स देखिए कितना फूल गया है ये हमारा केक, एकदम फ्लफी बना है और स्पॉन्जी है एकदम। तो मैं कट करके आपको दिखा रही हूँ, बहुत टेस्टी बना है, इसमें खुशबू आ रही वनीला की। तो आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। और ये रेसिपी मेरी कैसी लगी है आपको, बहुत इजी वे में मैंने आपको बताया है। तो ये कैसी लगी है वीडियो, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए मुझे, ताकि मैं रोज़ ही ऐसी नई नई रेसिपी के वीडियो आप लोगों के लिए लेके आ सकूँ। तो कल फिर आती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।